नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः target with alok online institute में। मैं गौरव रंजन इसी उम्मीद के साथ स्वागत करता हूं कि आप आगे आने वाली चुनौतियों के लिए तैयार हो रहे हैं। आगे एक बड़ी महत्वपूर्ण भर्ती परीक्षा उत्तर प्रदेश में, जिसका नाम है खंड शिक्षा अधिकारी। और इस खंड शिक्षा अधिकारी की अगर हम बात करें तो तेरह वर्षों के बाद यह वैकेंसी आई है। मैं कई बार बताया जा चुका है इस बात को, आपको कई बार इस बात को बताया जा चुका है कि खंड शिक्षा अधिकारी की वैकेंसी तेरह वर्षों के बाद आई है और इस परीक्षा को उत्तर प्रदेश लोक सेवा के द्वारा संचालित किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा संचालित होने वाली इस परीक्षा में सामान्य अध्ययन, जो प्रारंभिक परीक्षा उसमें सामान्य अध्ययन है आपका पूरा का पूरा samanya adhayan है और साथ ही साथ मैथ और रीजनिंग का पोर्शन भी है। अगर हम बात करते हैं samanya adhayan की, तो samanya adhayan में यहां से अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर हम पिछले दो वर्षों का लोक सेवा आयोग की प्रीलिम्स परीक्षा का, पीसीएस प्रीलिम्स परीक्षा का अगर हम पेपर को देखें तो आप पाएंगे कि पिछले दो वर्षों से उसने अपने पैटर्न को चेंज कर दिया। अब वह वैसे प्रश्न नहीं पूछता है जो तथ्यात्मक होते हैं या जो रिपीटेड होते हैं, बल्कि नए प्रश्नों को बनाता है। तो नई तैयारी करना है, जितना जानते हैं अच्छी बात है, उसी के आगे कंटिन्यू कर लेना है। मैं गौरव रंजन आपको इस परीक्षा के लिए भूगोल एवं पर्यावरण पढ़ाऊंगा और अभी तक हम यहाँ पर हिमालय को पढ़ रहे थे, बीच में मैंने एक आपको मानचित्र भी पढ़ाया था। आज फिर से हम हिमालय को कंटिन्यू करते हैं और मैंने आपको पहले ही बताया था, एक बार पुनः रिवीजन करा देता हूं मैं, एक दो मिनट का रिवीजन रहेगा। अगर हम बात करते हैं हिमालय की, तो हिमालय के अंतर्गत एक पर्वत श्रृंखला नहीं है, बल्कि हिमालय के अंतर्गत कई सारी महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखलाएं हैं। तो हिमालय पर्वत श्रृंखला है। अगर हम बात करें हिमालय की, तो हिमालय को हमने पहले भी चार भागों में बांटा था। ये आपका ट्रांस हिमालय है, बृहद हिमालय है, ए लघु हिमालय है, ए शिवालिक हिमालय है, ठीक ना। लघु हिमालय के बाद कौन सा हिमालय है, तो शिवालिक। फिर से देख लीजिएगा एक बार, तो यहां पर ये आपका शिवालिक हिमालय हो गया। शिवालिक हिमालय के बाद यहां पर उत्तर भारत का विशाल मैदान है, उत्तर भारत का मैदान क्या है यहां पर, तो यहां पर उत्तर भारत का मैदान है। यहां पर क्या है, तो यहां पर उत्तर भारत का एक मैदान है, ठीक ना। अगर हम इस साइड की बात करें तो मैं रिवाइज करा रहा हूं आपको, ये ट्रांस हिमालय है। अगर इसकी बात करते हैं हम तो ये बृहद हिमालय है, बृहद हिमालय, ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय के बाद बृहद हिमालय, और बृहद हिमालय के बाद यहाँ पर क्या है, तो लघु है, और लघु हिमालय के बाद यहाँ पर क्या है, तो लघु हिमालय के बाद यहाँ पर शिवालिक है। लघु हिमालय के बाद यहाँ पर कौन सा हिमालय है, तो लघु हिमालय के बाद यहाँ पर एक हिमालय है जिसका नाम है शिवालिक हिमालय। कौन सा हिमालय है, तो यहाँ पर एक हिमालय है जिसका नाम है शिवालिक हिमालय। अच्छे समझिएगा, ए किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा रहे हैं मैं उसको आपको समझाना चाहता हूं। यहां पर ट्रांस हिमालय के इस साइड उत्तर में यहां पर पामीर का पठार है। कौन सा पठार है यहां पर? तो यहां पर पामीर का पठार है, ठीक ना। अभी आपको हो सकता है इस चीजें समझ में नहीं आ रही हो, मैं आपको समझा देता हूं। ए वाला उत्तर है और ए दक्षिण है, ये पूरा पश्चिम नहीं है। अगर आप उत्तर से दक्षिण की ओर जाएंगे, अगर आप तिब्बत पठार पर या पामीर पठार पर, तिब्बत पठार या पामीर पठार पर, यदि आप तिब्बत का पठार यहां पर, यदि आप तिब्बत का पठार या पामीर के पठार पर यदि, यदि आप उत्तर से दक्षिण की ओर जाते हैं, कहां से कहां की ओर जाते हैं, यदि आप उत्तर से दक्षिण की ओर जाते हैं तो आपको सबसे पहले तिब्बत का पठार, उसके बाद ट्रांस हिमालय मिलता है, ठीक ना। इसी को हम मानचित्र के माध्यम से भी समझाना चाहेंगे, समझिएगा। ये मान लीजिएगा ऐसा मैंने भारत बनाया, ये भारत देश हो गया हमारा, यहां पर ये हमारा भारत देश हो गया, ठीक ना, ये हमारा भारत देश हो गया। समझिएगा, यहां पर है तिब्बत का पठार, तिब्बत का पठार है, यहां पर तिब्बत के पठार के आगे बढ़ेंगे तो ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय के बाद यहां पर, यहां पर बृहद हिमालय, बृहद हिमालय के बाद यहां पर लघु हिमालय, और लघु हिमालय के बाद यहां पर शिवालिक हिमालय, और शिवालिक हिमालय के बाद यहां पर उत्तर का विशाल मैदान। यहां पर क्या है तो यहां पर उत्तर का विशाल मैदान है, इसको याद रखना है। यहां पर क्या है तो यहां पर उत्तर का विशाल मैदान है। यहां पर क्या है तो यहां पर एक मैदान है जिसका नाम है उत्तर का विशाल मैदान। तो मैंने यही संरचना यहां पे बनाई है, इसको आपको उत्तर मानना है। पामीर का पठार, पामीर के पठार के बाद चलेंगे तो कौन सा, ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक हिमालय। इसी प्रकार मैंने यहां पर तिब्बत या पामीर का पठार, ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक हिमालय, और उसके बाद उत्तर भारत का विशाल मैदान है। क्या है? उत्तर भारत का विशाल मैदान। आ, हम लेवल को बढ़ा रहे हैं, लेवल को बढ़ा रहे हैं। आपको पीसीएस सॉरी खंड शिक्षा अधिकारी में प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ मुख्य परीक्षा की भी तैयारी करना है। वो आपसे उत्तर भारत के उच्चावच को, उत्तर भारत के उच्चावचों को 250 शब्दों में समझाने के लिए बोल सकता है। इस प्रकार से वो क्वेश्चन पूछेगा आपसे। आइएगा आगे बढ़ते हैं। ये जो ट्रांस हिमालय और जो बृहद हिमालय है, ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय के मध्य में यहाँ पर एक संरचना है, और यहाँ पर जो संरचना है इस संरचना का नाम आईटीएसजेड है। इस संरचना का नाम क्या है? तो इस संरचना का नाम आईटीएसजेड है, इंडस त्सांगपो सचर जोन, सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच का संक्रमित क्षेत्र, आईटीएसजेड, ठीक ना। उसके बाद बृहद हिमालय और लघु हिमालय की बात कर रहे हैं तो इन दोनों के बीच में यहां पर मैं पहले ही पढ़ा चुका हूं, लेवल मैं बढ़ा रहा हूं, बढ़ा रहा हूं, लेवल को बढ़ा रहा हूं, ठीक ना। यहां पर एक संरचना है जिसका नाम है एमसीटी, और एमसीटी का अगर फुल फॉर्म लिखें हम तो मैन सेंट्रल थ्रस्ट, क्या है? मैन सेंट्रल थ्रस्ट है, मैन सेंट्रल थ्रस्ट है, ठीक ना। तो एमसीटी का फुल फॉर्म यहाँ पे क्या है? तो एमसीटी है यहाँ पर मैन सेंट्रल थ्रस्ट। उसके बाद लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के मध्य में जो संरचना है इसका नाम है एमबीएफ, और अगर हम एमबीएफ के फुल फॉर्म की बात करें तो मैन बाउंड्री फॉल्ट क्या है यहाँ पर, तो M A I N main boundary B O U N D R Y boundary fault, main boundary fault है यहाँ पर, ठीक ना, मैन बाउंड्री फॉल्ट है, ठीक ना, तो एमबीएफ हो गया, ठीक ना। अगला यहाँ पर शिवालिक हिमालय और उत्तर, उत्तर भारत का विशाल मैदान, यहाँ पर भी एक संरचना है जिसका नाम है एच एफ एफ, और एच एफ एफ का फुल फॉर्म है Himalayan, Himalayan front fault, Himalayan front fault, ठीक ना, ये आपको याद रखनी, ठीक ना। अब देखिएगा, मैं आपसे एक पीसीएस का एक बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न पूछूँगा, पीसीएस की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, पीसीएस की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है पामीर के पठार, ठीक ना। आप समझिएगा कि अभी हमने आपको ये नहीं पढ़ाया, आपको आंसर देना। पीसीएस की परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है, हालाँकि बहुत पहले पूछा गया था, लगभग 2004-5 का क्वेश्चन है। पूछा गया कि पामीर का पठार और उत्तर भारत के विशाल मैदान के मध्य, अच्छे समझिएगा, पामीर का पठार एवं उत्तर, उत्तर भारत के विशाल मैदान के मध्य में कौन कौन सी संरचनाएँ पाई जाती हैं? ऑप्शन एमसीटी, एमबीएफ, ठीक है ना, एमसीटी, एमबीबीएफ, एमबीएफ, एचएफएफ और आईटीएसजेड, तो चारों के चारों पाई जाती हैं, ठीक है ना, चारों के चारों पाई जाती हैं। कहां पर? यहां पर देख लीजिएगा, तिब्बत का पठार और उत्तर भारत के विशाल मैदान। अब देखिएगा, वो हो सकता है प्रश्न को बदल दे। अब मान लीजिएगा ऐसा पूछ ले कि तिब्बत का पठार एवं एमबीएफ, एमबीएफ का फुल फॉर्म है मैन बाउंड्री फॉल्ट, तो तिब्बत का पठार एवं एमबीएफ के मध्य में कौन सी हिमालय की श्रृंखलाएँ स्थित हैं? तो पामीर का पठार और एमबीएफ के मध्य में कौन कौन सी पर्वत श्रृंखलाएँ हैं? ट्रांस हिमालय है, वृद्ध हिमालय और लघु हिमालय। इस प्रकार से, इस प्रकार से पढ़ना है आपको परीक्षा के लिए, ठीक है ना। इस प्रकार से इस परीक्षा के लिए आपको पढ़ना होगा, एक एक तथ्य को और तथ्य के साथ साथ कंसेप्ट को, दोनों चीजों को समझना है, ठीक ना। चलेगा, तो इसका आप एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। स्क्रीनशॉट लीजिएगा, चलिएगा आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग बेसिकली लोक सेवा आयोग के द्वारा संचालित खंड शिक्षा अधिकारी के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, उसके लिए हम आपको डेमो दे रहे हैं, हिमालय का, हिमालय का भाग पढ़ा रहे हैं। यदि आप इस बैच में इच्छुक हैं, इस बैच में ज्वाइन करने के लिए और अपनी सफलता सुनिश्चित करने के लिए, तो हमारे संस्थान से जुड़िएगा। और एक हमारा नंबर है, इसको आपको अपने मोबाइल में सेव करके एक नंबर दे रहा हूं आपको, eight one one two three, eight one one two three, eight one one two three seven eight five double seven, seven eight five double seven. इस नंबर पर आपको BEO entry, BEO entry लिखकर इसको क्या कर देना है, इस नंबर पर BEO Entry लिखकर सेंड कर देना है। और जब BEO Entry लिखकर सेंड करेंगे तो यहाँ से आपसे संपर्क किया जाएगा और एडमिशन की प्रक्रिया आपको बताई जाएगी। निश्चित सफलता हेतु जरूर जुड़िएगा, ठीक ना। अनुभवी और उत्तर भारत का, बल्कि उत्तर भारत के भारत की सबसे अच्छी ऑनलाइन टीम से आप पढ़ रहे हैं, सारे अनुभवी टीचर हैं, ठीक ना। और सबसे बड़ी बात, हमारी कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं रहता है। उदाहरण है हमारे टीईटी वाले बच्चे, पूछ सकते हैं आप। चलिएगा, हमने दो हिमालय पढ़ा दिए थे, ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय। आज हम आपको लघु हिमालय पढ़ाते हैं। अब देखिएगा, यहीं से समझ लीजिएगा, अगर मैं कहूं कि बताइएगा लघु हिमालय का विस्तार कहां से कहां तक है, तो लघु हिमालय का विस्तार एमसीटी से लेकर एमबीएफ तक है। लघु हिमालय का विस्तार एमसीटी से लेकर कहां तक है, एमसीटी से लेकर एमबीएफ तक है, ठीक ना। चलेगा, तो इसको हम बनाते हैं। अगर हम बात करें लघु हिमालय, अच्छे समझिएगा, तो अगर हम बात करते हैं लघु हिमालय की, तो मैं डायग्राम और फ्लो चार्ट, फ्लो चार्ट और डायग्राम मैं दोनों माध्यम से पढ़ाऊंगा आपको। तो अगर हम बात करें कि लघु हिमालय के उत्तर में क्या है, तो उत्तर मतलब आगे वाला, तो लघु हिमालय के उत्तर में एमसीटी है और दक्षिण में बात करें तो एमबीएफ है, ठीक ना। उत्तर में है एमसीटी और दक्षिण में क्या है, तो दक्षिण में इसके एमबीएफ। तो यहां पर क्या है, एमसीटी है, मेन सेंट्रल थ्रस्ट है, और दक्षिण में क्या है, तो दक्षिण में एमबीएफ है, ठीक ना, एमबीएफ है। लघु हिमालय, अगर लघु हिमालय की हम बात करते हैं तो लघु हिमालय की ऊंचाई अपेक्षाकृत कम है। लघु हिमालय की ऊंचाई जो है वो अपेक्षाकृत कम है और लघु हिमालय की ऊंचाई कम होने के कारण ही इसको निम्न हिमालय के नाम से जाना गया, निम्न हिमालय के नाम से जाना जाता है। औसत ऊंचाई की अगर बात करते हैं, सॉरी, अगर हम औसत ऊंचाई की इसकी बात करें कि इसकी औसत ऊंचाई कितनी है, तो लघु हिमालय की औसत ऊंचाई 1800 से 3000 मीटर के मध्य में है औसत, ठीक ना। मतलब कहीं पर 1800, कहीं पर 1900, कहीं पर 2500, तो 1800 से 3000 मीटर के मध्य में है, ठीक ना। लघु हिमालय के अंतर्गत यहां पर ऐसे बना देते हैं हम, ठीक ना। लघु हिमालय के अंतर्गत चार महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखलाएं शामिल हैं। लघु हिमालय के अंतर्गत चार महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखलाएं शामिल हैं। कौन कौन सी पर्वत श्रृंखलाएं हैं? तो लघु हिमालय को जम्मू कश्मीर राज्य में, लघु हिमालय को जम्मू कश्मीर राज्य में एक नाम दे दिया गया और लघु हिमालय को जम्मू कश्मीर राज्य में एक नाम दे दिया गया पीर पंजाल पर्वत। क्या नाम दे दिया गया? लघु हिमालय को जम्मू कश्मीर राज्य में एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया पीर पंजाल पर्वत, ठीक ना। उसके बाद हिमाचल प्रदेश हाल में अगर हम देखें तो पीर पंजाल का विस्तार न केवल जम्मू कश्मीर बल्कि हिमाचल प्रदेश तक है, लेकिन सर्वाधिक विस्तार जहां पर होता है उसी राज्य को हम लिखते हैं, ठीक ना। हिमाचल प्रदेश में इसको एक नाम दे दिया गया और हिमाचल प्रदेश में इसको एक नाम दे दिया गया धौलाधर पर्वत। हिमाचल प्रदेश में इसको क्या नाम दिया जाता है? तो हिमाचल प्रदेश में इसको एक नाम दिया जाता है धौलाधर पर्वत। उसके बाद उत्तराखंड में, उत्तराखंड राज्य में इसको एक नाम दे दिया गया और उत्तराखंड राज्य में इसको एक नाम दे दिया गया, उत्तराखंड में किस नाम से जानते हैं? मसूरी पर्वत के नाम से। उत्तराखंड के बाद ये चला जाता है नेपाल, और नेपाल राज्य में से किस नाम से जाना जाता है? तो नेपाल में इसको महाभारत पर्वत श्रृंखला बोलते हैं, महाभारत श्रेणी के नाम से जानते हैं। किस नाम से? महाभारत पर्वत श्रृंखला या महाभारत श्रेणी के नाम से जाना जाता है। कहां पर? तो इसको नेपाल में, ठीक ना। ये है हमारा, ठीक ना। लघु हिमालय को भारत के तीन देशों, तीन राज्यों में और साथ ही साथ नेपाल में है। अब जल्दबाजी में क्वेश्चन गलत कर जाते हैं। वो आपसे पूछ रहा है कि लघु हिमालय का विस्तार कितने देशों में, आप बता देते हैं चार। चार कहाँ है भैया? दो ही देशों में तो है, भारत और भारत के साथ साथ कहाँ? नेपाल। भारत के तीन राज्यों में, भारत के तीन राज्यों में, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में और उत्तराखंड में। कहां पर है? तो जम्मू कश्मीर में है, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, ठीक ना। अगला समझिएगा, अब वो आपसे अगला क्वेश्चन पूछेगा, जो लघु हिमालय को चार भागों में विभाजित किया हमने, या जो लघु हिमालय के उप हिमालय है, उप हिमालय मतलब अलग अलग राज्यों में, इनमें सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, ठीक है ना। तो लघु हिमालय की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला पीर पंजाल है। तो यहां पर लिख लेंगे हम, लघु हिमालय की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, लघु हिमालय की क्या है? लघु हिमालय की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, सबसे लंबी, सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, ठीक है ना। उसी में एक क्वेश्चन और पूछा जाता है। चलिए मैं डायग्राम बनाया हूं, डायग्राम दिखा देता हूं आपको। डायग्राम में रहा, ये मैंने एक डायग्राम बनाया है, ठीक है ना। ये डायग्राम को हम लोग अच्छे समझेंगे। ये जो मैंने व्हाइट मार्कर से बनाया है ये बृहद हिमालय है, और बृहद हिमालय के नीचे जो हमने येलो पेन से बनाए हैं ये लघु हिमालय है। ये लघु हिमालय का पीर पंजाल है, ये धौलाधार है, ये मसूरी है और ये महाभारत श्रृंखला है नेपाल में। ये कौन सा रीजन है? ये नेपाल का रीजन है, ठीक ना। तो यहाँ पर पीर पंजाल है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पीर पंजाल के बाद धौलाधार है, और ये वाली मसूरी है उत्तराखंड में, और नेपाल में महाभारत है। अच्छे समझिएगा, कह रहा है कि लघु हिमालय की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला पीर पंजाल, कौन सी? पीर पंजाल। अगला क्वेश्चन कहता है आपसे कि लघु हिमालय की सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रृंखला का नाम बताइएगा। लघु हिमालय की सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रृंखला, तो हमने बताया अभी ऊपर वाली दिशा उत्तर होती है और नीचे वाली दिशा दक्षिण होती है। तो लघु हिमालय की सबसे दक्षिण श्रृंखला मुझे ये दिख रही है, इसका नाम है धौलाधर। कहां पर है धौलाधर? धौलाधर हिमाचल प्रदेश में है, ठीक ना। तो हम लिख लेंगे धौलाधर जो है, धौलाधर क्या हो जाएगी? लघु हिमालय की सबसे, लघु हिमालय की लघु हिमालय की सबसे, लघु हिमालय की सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रृंखला, सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रृंखला, याद रखना है इस बात को, ठीक ना। वो कई सारे क्वेश्चन बनाता है और अब ऐसे क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाएंगे जो जिसमें एक से ज्यादा ऑप्शन सही रहते हैं, कूट, कूट आधारित क्वेश्चन ज्यादा पूछेगा। तो कूट आधारित क्वेश्चन आप कर पाए इसके लिए आपके पास कंसेप्ट अच्छा होना चाहिए, ठीक ना। आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे देखते हैं इस पीर पंजाल पर्वत पर, पहले इसको समाप्त कर लेते हैं। पीर पंजाल पर्वत, तो पीर पंजाल पर्वत पर दो महत्वपूर्ण दर्रे हैं। दर्रा क्या होता है? तो पर्वत के मध्य से होकर गुजरने वाले रास्ते को हम दर्रा कहते हैं। पर्वत के मध्य से होकर गुजरने वाले रास्ते को हम दर्रा कहते हैं। जो पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला है जम्मू कश्मीर में, इसमें भारत के दो महत्वपूर्ण दर्रे हैं। एक दर्रे का नाम है पीर पंजाल दर्रा और एक का नाम है बनिहाल दर्रा। एक का नाम पीर पंजाल दर्रा है और दूसरे का नाम है बनिहाल दर्रा। तो हम यहां पे लिख लेते हैं, ऊपर मेंशन कर लें, यहां पर पीर पंजाल पर्वत पर दो महत्वपूर्ण दर्रे याद रखना है। एक का नाम है पीर पंजाल, क्या नाम है, एक दर्रा है और इसका नाम है पीर पंजाल दर्रा, और दूसरा दर्रा जो है इस दर्रे का नाम है बनिहाल दर्रा। पीर पंजाल दर्रा और बनिहाल दर्रा, ठीक ना। अगर हम बनिहाल दर्रे की बात करते हैं तो बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। बनिहाल दर्रा जम्मू को कहां से जोड़ देता है? जम्मू को जोड़ देता है श्रीनगर से। जम्मू को कहां से जोड़ता है? तो जम्मू को या श्रीनगर से जोड़ता है बनिहाल दर्रा, ठीक ना। अच्छे से याद रखिएगा हमारी बातों को, जितना बताते चले उतना याद रखिएगा, ठीक ना। आप एक काम कीजिएगा, आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर मैं इसी में मैं मिटाऊंगा नहीं, इसी को मैं स्मार्ट बोर्ड है, स्मार्ट बोर्ड का मैं यूज करूंगा, ठीक है ना। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, चलेगा। बस एक मिनट दीजिएगा, थोड़ा मैं इसको अपने हिसाब से बना लूं। चलिए, ठीक है ना, हिमालय, ठीक है ना, चलेगा। तो इतनी बात हो गई थी। अब इसी में हम लोग आगे बढ़ेंगे, इसी में हम लोग आगे बढ़ेंगे, इसको हम मिटा देते हैं, इसी में हम लोग आगे बढ़ जाएंगे, ठीक ना। चलेगा। यहां देखिएगा मानचित्र में, मानचित्र अगर आप अच्छे से देखिएगा इस वाले मानचित्र को, तो यहां पर जो मैंने ग्रीन कलर से बनाई है कुछ महत्वपूर्ण नदियां हैं। जो मैंने ग्रीन कलर से बनाई हुई हैं ये कुछ महत्वपूर्ण नदियां हैं। अगर हम इस नदी की बात करते हैं, इसको हम एक नंबर दे देते हैं। जो पहले नंबर वाली नदी है, इस नदी का नाम है झेलम नदी।
कौन सी नदी है? तो इस नदी का नाम है झेलम नदी। झेलम नदी लघु हिमालय और बृहद हिमालय से होते हुए बहती है। लघु हिमालय पर यह किस पर्वत श्रृंखला से होते बह रही है? तो यह पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला से होते बह रही है। और जब झेलम नदी बृहद हिमालय से नीचे उतरती है तो जो घाटी है, जो घाटी है, ऐसे ये बृहद हिमालय हो गया, ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं और यहाँ पर लघु हिमालय, तो इनके बीच में घाटी है और इन घाटियों को हम समतल सपाट घाटी कहते हैं, ठीक ना। याद रखिएगा, यहाँ पे लिख देता हूं मैं, याद रखिएगा, बृहद हिमालय, बृहद हिमालय एवं लघु हिमालय, दिख रहा है, बृहद हिमालय एवं लघु हिमालय के मध्य में, एवं लघु हिमालय के मध्य में, लघु हिमालय के मध्य में, बृहद हिमालय एवं लघु हिमालय के मध्य में, के मध्य में क्या है? बृहद हिमालय एवं लघु हिमालय के मध्य में समतल सपाट घाटी है, समतल सपाट घाटी है, समतल सपाट घाटी है। और इन समतल सपाट घाटियों को अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे जम्मू कश्मीर राज्य में यहां पर एक घाटी है, जम्मू कश्मीर राज्य में यहां पर एक घाटी है और जो घाटी है यहां पर जम्मू कश्मीर राज्य में, इस घाटी का नाम कश्मीर घाटी है, ठीक ना। तो समतल सपाट घाटी है और एक घाटी जम्मू कश्मीर राज्य में है और जम्मू कश्मीर राज्य में जो घाटी है इसका नाम है कश्मीर घाटी। जम्मू कश्मीर राज्य में कौन सी घाटी है? तो जम्मू कश्मीर घाट में जो घाटी है इस घाटी का नाम है कश्मीर घाटी। कौन सी घाटी है? कश्मीर घाटी है। और इसी कश्मीर घाटी से होते हुए कौन सी नदी प्रवाहित होती है? इस कश्मीर घाटी से होते हुए झेलम नदी प्रवाहित होती है। कौन सी? झेलम नदी प्रवाहित होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि झेलम नदी किस घाटी से होते हुए प्रवाहित होती है, तो कश्मीर घाटी से होते हुए प्रवाहित होती है झेलम नदी। समझिएगा झेलम नदी को। झेलम नदी जब प्रवाहित होती है तो अपने साथ बर्फ को बहाकर ले जाती है, अपने साथ बर्फ को बहाकर ले जाती है और बर्फ को बहाकर ले जाने के बाद उस बर्फ को एक स्थान पर छोड़ देती है। कोई भी नदी होती है, नदी में केवल जल नहीं होता है, नदी जल के साथ साथ अवशिष्ट पदार्थों को लेकर आगे बढ़ती है और एक स्थान पर आकर उन अवशिष्ट पदार्थों को छोड़ देती है और अवशिष्ट पदार्थों को छोड़ने की प्रक्रिया को निक्षेपण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? निक्षेपण। और ऐसे पदार्थों को निक्षेपित पदार्थ कहा जाता है। कौन से पदार्थ? निक्षेपित पदार्थ। अच्छे समझिएगा। तो झेलम नदी अपने साथ हिमानी को बहाकर लाती है और उस हिमानी को हिमानी जलोढ़ निक्षेप के नाम से जानते हैं, ठीक ना। अपने साथ झेलम नदी अपने साथ किसको बहा के लाती है? हिमानी जलोढ़, हिमानी जलोढ़, हिमानी जलोढ़ को बहाकर लाती है और इस हिमानी जलोढ़ को एक नाम दे दिया जाता है। इस हिमानी जलोढ़ को एक नाम दे दिया जाता है करेवा मृदा। क्या नाम दिया जाता है? इस हिमानी जलोढ़ को एक नाम दे दिया जाता है, नाम दे दिया जाता है करेवा मृदा। और जो ये करेवा मृदा है, इस करेवा मृदा में मुख्य रूप से क्या उगाया जाता है? इस करेवा मृदा में मुख्य रूप से केसर, और केसर के साथ साथ इसमें क्या उगाया जाता है? केसर के साथ साथ इसमें सेब उगाए जाते हैं। आपसे पूछा जाएगा भारत का एकमात्र राज्य जहां पर केसर की खेती की जाती है, जम्मू कश्मीर। का से केसर, का से कश्मीर घाटी और का से करेवा, ट्रिपल के याद रखना है। का से केसर, का से करेवा मृदा और का से कौन सी घाटी? कश्मीर घाटी में करेवा मृदा पाई जाएगी और उस करेवा मृदा में किसकी खेती की जाएगी? केसर की। याद रखिएगा, होगी बात क्लियर। उसके बाद इसको आप बनाइएगा, मैं इसी में समझाता जाऊंगा, मिटाता जाऊंगा, चलिएगा <coughs> स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अगला देखते हैं, झेलम नदी के बाद दूसरी नदी, इस नदी की बात हो रही है जो दूसरे नंबर पे यहां प्रवाहित हो रही है। झेलम के बाद ए दूसरी नदी जो है इसका नाम चेनाब नदी है। दूसरी नदी जो यहां पर प्रवाहित हो रही है इसका नाम चेनाब नदी है। आपसे पूछा जाएगा चेनाब नदी किन किन हिमालयों से होकर बहती है? बृहद हिमालय और लघु हिमालय दोनों हिमालय से होकर बहती है। व्हाइट वाला बृहद है और येलो वाला हमारा लघु है। और लघु हिमालय की कौन से पर्वत श्रृंखलाओं से होते हुए, तो देख लीजिएगा, इसका नाम है हमारा कौन सा, तो इसका नाम है हमारा पीर पंजाल, और इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है धौलाधर। पीर पंजाल और धौलाधर दो पर्वतों से होते हुए प्रवाहित होती है, ठीक ना। उसके बाद यहाँ हिमाचल प्रदेश में, ये हिमाचल प्रदेश है और हिमाचल प्रदेश में यहाँ पर एक घाटी है, इसको कुछ नाम दे देते हैं या ऐसे बना देते हैं, ठीक ना। हिमाचल प्रदेश में यहाँ पर एक घाटी है, हमने बताया आपको कि समतल सपाट घाटियां पाई जाती हैं। कहां पर? लघु हिमालय और बृहद हिमालय के मध्य में। और जो हिमाचल प्रदेश में घाटी है इसका नाम है कुल्लू कांगड़ा घाटी। क्या नाम है? कुल्लू कांगड़ा घाटी। कौन सी घाटी है? तो यहां पर एक घाटी है जिसका नाम है कुल्लू कांगड़ा घाटी। आपको याद रखना है कुल्लू कांगड़ा घाटी या कांगड़ा घाटी भी कई बार केवल नाम दे देगा। कांगड़ा घाटी कहां पर है? तो कांगड़ा घाटी हिमाचल प्रदेश में है। किन दो पर्वतों के मध्य में? बृहद हिमालय और लघु हिमालय के मध्य में। बृहद हिमालय और लघु हिमालय के किस पर्वत के मध्य में? तो बृहद हिमालय और लघु हिमालय के धौलाधर पर्वत श्रेणी के मध्य में। धौलाधर कहां पर है? हिमाचल प्रदेश। उसी प्रकार यहां पर ये नेपाल का रीजन है, ये बृहद हिमालय है। यहां पर कौन सा हिमालय है? तो यहां पर हिमालय है, इस हिमालय का नाम बृहद हिमालय और ये लघु हिमालय का ये महाभारत पर्वत श्रृंखला है। तो बृहद हिमालय और महाभारत पर्वत श्रृंखला के मध्य में यहाँ पर एक घाटी है और इस घाटी का नाम है काठमांडू घाटी।
यहाँ पर एक घाटी है और इस घाटी का नाम क्या है? तो इस घाटी का नाम है काठमांडू घाटी। और इसी काठमांडू घाटी में एक शहर बसा हुआ है। काठमांडू घाटी में जो शहर बसा हुआ है उस शहर का नाम है काठमांडू शहर। शहर का नाम क्या है? तो उस शहर का नाम है हमारा काठमांडू शहर। आपको याद रखना है काठमांडू शहर। उसके बाद यहाँ पर बृहद हिमालय और सिक्किम में यहाँ पर एक घाटी है। बृहद हिमालय और सिक्किम में यहाँ पर एक घाटी है। हालाँकि घाटी नीचे की ओर है, समझाने के लिए मैंने ऊपर बनाया है। इस घाटी का नाम क्या है? तो चुंबा या चुंबी घाटी। एक मिनट रुकिएगा, चुंबा या चुंबी घाटी, हाँ चुंबा या चुंबी घाटी। आपसे पूछा जाएगा चुंबा या चुंबी घाटी कहां पर है? तो चुंबा या चुंबी घाटी सिक्किम राज्य है। कौन सा राज्य है? सिक्किम राज्य में है, बृहद हिमालय और लघु हिमालय के मध्य में। बृहद हिमालय और लघु हिमालय के मध्य में जो समतल सपाट घाटियां पाई जाती हैं उन्हें जम्मू कश्मीर में हम कश्मीर घाटी कहते हैं, हिमाचल प्रदेश में कुल्लू कांगड़ा घाटी कहते हैं, आपके नेपाल में काठमांडू घाटी कहा गया और सिक्किम में इसको एक नाम दे दिया गया और सिक्किम में नाम दे दिया गया चुंबा या चुंबी घाटी। सिक्किम में क्या नाम दे दिया गया? तो सिक्किम में नाम दे दिया गया चुंबा या चुंबी घाटी, ठीक ना, याद रखना है आपको, ठीक ना। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। आगे देखते हैं हम लोग। यहां पर ए लघु हिमालय की अभी हमने घाटियां और नदियां देखी, ठीक ना। हाँ, यहां पर एक नदी बताना भूल गए हैं, इसको भी समझ लीजिएगा। सॉरी, ए वाली नदी जो तीसरे नंबर की नदी है, इस नदी का नाम क्या है? जो तीसरे नंबर वाली ये नदी है इसका नाम है ब्यास नदी। क्या नाम है? इसका नाम है ब्यास नदी। हिमाचल प्रदेश के ब्यास कुंड से होकर निकलती है और मसूरी पर्वत से होते हुए सतलज नदी में जाकर ये मिल जाती है। ब्यास कुंड से निकलती है ब्यास नदी, कपूरथला शहर के समीप सतलज नदी में आकर मिलती है, याद रखिएगा, ठीक ना। अगला देखिएगा, ये जो पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला है, यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण शहर हैं, उन शहरों को आपको याद रखना है, ठीक ना। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण शहर हैं, इन शहरों को आप लोगों को याद रखना है, पूछ लिए जाते हैं। दो शहर याद रखने हैं आपको यहाँ पर, एक सॉरी एक ही शहर याद रखना है यहाँ पर, एक शहर है श्रीनगर और दो झीलें यहाँ पर याद रखना है, डल झील और बुलर झील। झेलम नदी यहाँ पर प्रवाहित होती है, झेलम नदी बुलर झील से होते हुए ही प्रवाहित होती है। और बुलर झील क्या है? भारत की ताजे पानी की या मीठे पानी की? भारत की ताजे पानी या मीठे पानी, ताजे पानी या मीठे पानी, ताजे पानी या मीठे पानी की सबसे बड़ी झील, मीठे पानी की झील।
मीठे पानी की क्या है? तो ये मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है, ठीक ना, याद रखिएगा ना, ताजे पानी या मीठे पानी की सबसे बड़ी झील। हिमाचल प्रदेश, तो हिमाचल प्रदेश में यहाँ कई सारे महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है धौलाधार पर्वत श्रेणी पर, जैसे शिमला। आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, शिमला पर्यटन स्थल किस पर्वत पर है? धौलाधार पर्वत पर। किस हिमालय पर है? लघु हिमालय पर, ठीक ना। उसके बाद धर्मशाला, और धर्मशाला के बारे में आपको याद ये रखना है कि धर्मशाला हिमाचल प्रदेश की द्वितीय राजधानी है। हिमाचल प्रदेश की प्रथम राजधानी जो है वो शिमला है और हिमाचल प्रदेश की द्वितीय राजधानी धर्मशाला है। उसके बाद एक शहर आपको और याद रखना है यहाँ पर मनाली, और मनाली के साथ साथ एक शहर और याद रखना है आपको डलहौजी। मनाली और मनाली के साथ साथ एक शहर आपको कौन सा याद रखना है? डलहौजी शहर, ठीक है ना, हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद मसूरी में, उत्तराखंड में मसूरी पर्वत है, यहाँ पर भी आपको दो महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल याद रखने हैं। एक का नाम है रानीखेत, एक का नाम है रानीखेत, और रानीखेत के बाद आपको याद रखना है यहीं पर रानीखेत हो गया और नैनीताल, ठीक ना, रानीखेत और नैनीताल यहाँ पर दो महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है। तो ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है, ठीक ना। आगे आइएगा, आगे देखते हैं हम लोग, ठीक ना। आगे एक चीज हमेशा याद रखिएगा, हालांकि मैंने अभी पढ़ाया नहीं, आपसे बस मैं पूछ रहा हूं। तीन प्रकार की वर्षाएं होती हैं, एक चक्रवातीय वर्षा जो चक्रवातों के माध्यम से होती है, एक वाताग्री वर्षा जो वाताग्र के माध्यम से होती है, जब ठंडी और गर्म दो हवाएं मिलती हैं तो वाताग्र का निर्माण होता है, ठीक है ना। और एक पर्वतीय वर्षा, पर्वतों के सहारे होने वाली वर्षा को हम पर्वतीय वर्षा कहते हैं। मुख्य रूप से तीन ही होती हैं। उसके बाद कहने को तो हम कई सारी बना लेते हैं, सामान्य वर्षा बना लेंगे हम, ठीक ना। तो मान लीजिएगा एक कोई आपका पर्वत है, एक कोई आपका पर्वत है, ठीक ना। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे तापमान में कमी आएगी। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे तापमान में क्या आती जाएगी, तापमान में कमी आएगी। और तापमान में कमी आने के कारण वैसे वैसे वर्षा की मात्रा में भी क्या आएगी, वर्षा की मात्रा में भी कमी आएगी, वर्षा की मात्रा में कमी। शायद आप लोग जानते होंगे और नहीं जानते हैं तो जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि कितनी ऊंचाई पर जाने पर तापमान में कमी आती है, लगभग कितने डिग्री सेंटीग्रेड जाने पर। तो 132 मीटर की ऊंचाई पर जाएंगे तो लगभग 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में कमी आती है, ठीक ना। चलेगा, उसको छोड़िएगा।
मैंने क्या कहा, जैसे जैसे ऊंचाई में वृद्धि होगी वैसे वैसे तापमान में कमी आएगी और साथ ही साथ वर्षा की मात्रा में भी कमी आती है। अगर मैं बात करूं कि मान लीजिएगा बृहद हिमालय है और यह मान लीजिएगा लघु हिमालय है, तो बृहद हिमालय लघु हिमालय की अपेक्षा अधिक ऊंचा है, तो बृहद हिमालय पर अधिक ऊंचाई होने के कारण वहां पर वर्षा नहीं हो पाती है और वहां पर वर्षा न होने के कारण वनस्पतियों का विकास नहीं हो पाता है। याद रखिएगा, मैंने एनवायरमेंट में आपको अच्छे से समझाया है, जो लोग टी टी वाले बैच में पढ़े होंगे कि वर्षा की मात्रा का वनस्पति से सीधा संबंध होता है। वर्षा की मात्रा का वनस्पति से सीधा संबंध होता है। जहां पर वर्षा की मात्रा अधिक होती है वहां पर वनस्पति सघन पाई जाएगी और जहां पर वर्षा की मात्रा कम होगी वहां पर वनस्पति विरल पाई जाएगी। यही कारण है कि हिमालय का जो पूर्वी भाग है नेपाल से आगे का, उस रीजन में बंगाल की खाड़ी के द्वारा आने वाले मानसून के द्वारा वर्षा अधिक मात्रा में होती है, इसलिए वहां की वनस्पति सघन पाई जाती है। जबकि जो पीछे वाला भाग है जिसको हम पश्चिमी हिमालय के नाम से जानते हैं, पश्चिमी हिमालय के क्षेत्र में वर्षा ना होने के कारण, पश्चिमी हिमालय के क्षेत्र में वर्षा ना होने के कारण होता क्या है कि वर्षा नहीं होगी, इसलिए वहां पर वनस्पति की विरलता पाई जाती है। वनस्पति क्या पाई जाती है? विरलता पाई जाती है, ठीक ना। चलिएगा अब समझिएगा, तो बृहद हिमालय की ऊंचाई अधिक होने के कारण यहां पर अपेक्षाकृत वर्षा कम होती है, लेकिन लघु हिमालय की ऊंचाई कम होने के कारण तापमान कम रहेगा और तापमान सॉरी तापमान अधिक रहेगा और तापमान अधिक होने के कारण यहाँ पर वर्षा होती है। तो लघु हिमालय की अगर बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं लघु हिमालय की, तो लघु हिमालय क्षेत्र में वर्षा अधिक होने के कारण, ठीक है ना, इसको हम मिटा देते हैं। हम बात करते हैं लघु हिमालय की, तो लघु हिमालय के क्षेत्र में या लघु हिमालय में वर्षा की मात्रा अधिक होने के कारण, वर्षा की मात्रा अधिक होने के कारण, लघु हिमालय के क्षेत्र में वर्षा की मात्रा अधिक होने के कारण यहाँ पर मुलायम घास के मैदानों का विकास हुआ है। मुलायम घास के मैदान, भैया घास कहाँ पाई जाएगी? मुलायम घास के मैदान। आप देखिएगा वर्षा ऋतु जब आ जाती है हमारे यहाँ तो जैसे ही बारिश हो जाती है पर्याप्त मात्रा में घास या पर्याप्त मात्रा में वनस्पति का विकास हो जाता है, ठीक ना। तो अगर आपसे कहें कि मुलायम घास के मैदान किस हिमालय की विशेषता है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा गया है। मुलायम घास के मैदान जो है वो लघु हिमालय की विशेषता है और लघु हिमालय पर पाए जाने वाले इन मुलायम घास के मैदानों को जम्मू कश्मीर राज्य में, कहां पर? जम्मू कश्मीर में एक नाम दे दिया गया, मर्म या मर्ग, मर्म या मर्ग। जैसे सोनमर्ग नाम सुने होंगे आप, जैसे गुलमर्ग, जैसे टनमर्ग, ठीक ना, ये सारे क्या है, ये सारे यहाँ के घास के मैदान हैं। उसी के बाद एक घास के मैदान है जिनको हम पयाल या बुग्याल के नाम से जानते हैं। और यह पयाल या बुग्याल जो घास के मैदान है, समझिएगा, जो पयाल या बुग्याल घास के मैदान है, आप किसी भी नोट, किसी भी बुक को अगर आप पढ़ते हैं तो उसमें लिखा पाएंगे कि जो बुग्याल या पयाल घास के मैदान है वो उत्तरांचल में पाए जाते हैं। और हम उत्तरांचल का अर्थ उत्तराखंड से लगा लेते हैं, गलत। उत्तरांचल का यहाँ पर अर्थ उत्तर उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के सीमावर्ती क्षेत्र से। आप एटलस देखिएगा अच्छे से, मानचित्र देखिएगा भारत का, और आप उस भारत के मानचित्र में देख पाएंगे अच्छे से कि उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश की सीमा आपस में साझा होती है, आपस में दोनों मिलते हैं। तो दोनों का जो सीमावर्ती क्षेत्र है उस सीमावर्ती क्षेत्र को उत्तरांचल नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? उस सीमावर्ती क्षेत्र को उत्तरांचल के नाम से जाना जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तरांचल, सॉरी उत्तरांचल, यदि आपसे पूछा जाए कि बुग्याल या पयार, बुग्याल या पयार घास के मैदान कहां पाए जाते हैं, तो बुग्याल या पयार घास के मैदान उत्तरांचल में पाए जाते हैं, ठीक ना। साथ ही साथ उत्तराखंड राज्य में, साथ ही साथ उत्तराखंड राज्य में एक घास के मैदान पाए जाते हैं जिनका नाम है द्वार। और इसी द्वार में एक शहर बसा हुआ है और उस शहर का नाम क्या है, तो उस शहर का नाम है हरिद्वार, ठीक ना। तो ये लघु हिमालय की विशेषता है, वर्षा की मात्रा अधिक होने के कारण यहाँ पर मुलायम घास के मैदानों का विकास हो गया है, ठीक ना। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक ना। तो ये लघु हिमालय हमारा समाप्त हुआ, ठीक ना। ये लघु हिमालय हमारा समाप्त हो गया। लघु हिमालय के आगे बढ़ेंगे हम लोग, और लघु हिमालय के आगे बढ़ते हैं हम शिवालिक हिमालय, ठीक ना। लघु हिमालय के आगे बढ़ेंगे तो देख लीजिएगा यहाँ पर मानचित्र में मैं दिखा देता हूं आपको। लघु हिमालय हो गया, एमसीटी है, अब शिवालिक हिमालय। तो शिवालिक हिमालय के उत्तर में क्या है, एमबीएफ, और शिवालिक हिमालय के दक्षिण में क्या है, हिमालयन फ्रंट फॉल्ट। तो इसी को हम देख लेते हैं। शिवालिक हिमालय एक हिमालय है और इस हिमालय का नाम है शिवालिक हिमालय। उत्तर में अगर बात करें तो इसके उत्तर में एमबीएफ है, मैन बाउंड्री फॉल्ट है। और अगर हम दक्षिण में बात करते हैं तो दक्षिण में एचएफएफ है, Himalayan front fault, HFF Himalayan front fault है, ठीक ना। समझिएगा, समझिएगा इसको अच्छे से। मान लीजिएगा ए लघु हिमालय है, तो लघु हिमालय का विस्तार पाकिस्तान से प्रारंभ होता है। पाकिस्तान में एक जगह है पोटवार बेसिन, पाकिस्तान के पोटवार बेसिन से ये शिवालिक हिमालय प्रारंभ होता है और असम राज्य तक, असम राज्य तक, असम तक ये फैला हुआ है, ठीक है ना, असम राज्य तक ये फैला हुआ है। शिवालिक हिमालय हिमालय का सबसे बाहरी भाग है, सबसे दक्षिण की ओर है, इसलिए शिवालिक हिमालय को हम बाह्य हिमालय या बाहरी हिमालय, बाह्य हिमालय या बाहरी हिमालय के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना, बाह्य हिमालय और बाहरी हिमालय के नाम से भी जानते हैं। मान लीजिएगा यहाँ पर ये आपका ट्रांस लघु हिमालय, ये मान लीजिएगा आपका पीर पंजाल हो गया, ये धौलाधार हो गया, और ये मान लीजिएगा मसूरी हो गया, और नेपाल वाला ये हो गया, ठीक ना, ये आपका महाभारत हो गया। तो ये ऊपर हमने ट्रांस हिमालय सॉरी लघु हिमालय बना दिया, यहाँ पर हमने लघु हिमालय की चार महत्वपूर्ण पर्वत जो हैं उनको बना दिया। तो अब ये लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के मध्य में, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के मध्य में भी कुछ घाटियां पाई जाती हैं, और इन घाटों को उत्तराखंड में, उत्तराखंड में है कौन सा पर्वत उत्तराखंड में? मसूरी, मसूरी पर्वत। तो उत्तराखंड में कुछ घाटी पाई जाती हैं और इन घाटियों को दून घाटी के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? इन घाटियों को हम एक नाम दे देते हैं दून। याद रखिएगा, दून घाटी किन किन हिमालय के मध्य में पाई जाती है? शिवालिक हिमालय और लघु हिमालय के मध्य में, ठीक है ना, शिवालिक हिमालय और लघु हिमालय। उसके बाद कांगड़ा घाटी, कुल्लू मनाली घाटी, आपकी चुम्बी घाटी, ये सारी घाटियां कहाँ पाई जाती हैं? तो ये सब घाटियां आपकी कहाँ पाई जाती हैं? ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय के मध्य, ठीक है ना। दून घाटी है, और अब जान ही रहे होंगे दून घाटी में कौन सा शहर बसा हुआ है? तो देहरादून। दून घाटी में कौन सा शहर यहाँ पर बसा हुआ है? तो दून घाटी में यहाँ पर एक महत्वपूर्ण शहर बसा हुआ है जिसका नाम है देहरादून। बोलिएगा, यहाँ तक क्लियर है? बस शिवालिक हिमालय के बारे में और कुछ नहीं जानना है आपको, इतना जानिए। अब शिवालिक हिमालय के अगर दक्षिण में बढ़ेंगे तो हमें यहाँ पर एक संरचना मिल जाएगी एच एफ एफ, और एच एफ एफ के बाद उत्तर भारत का विशाल मैदान मिलेगा। जब हिमालय से नदियां निकलेंगी तो जब सबसे पहले उत्तर भारत के जिस मैदान में नदियां आती हैं उसको हम तराई कहते हैं। क्या कहते हैं? तराई। और तराई के दक्षिण में भाबर, ठीक है ना, तराई और तराई के दक्षिण में भाबर, ये हम मैदान का एक अलग टॉपिक बनाएंगे, उसमें आपको समझाएंगे, ठीक है ना। यहां तक बात क्लियर है? यहां तक बात क्लियर है? चलिए स्क्रीनशॉट लीजिएगा इसका। अब देखिएगा, एक वैज्ञानिक आया जिसका नाम है sir Sidney Burrard. Sir Sidney Burrard नाम का एक वैज्ञानिक आया, भूगोल ये आपका भूगर्भ शास्त्री था। इसने हिमालय का नदियों के आधार पर विभाजन किया और हिमालय को चार भागों में बांट दिया। किस आधार पर चार भागों में बांट दिया? नदियों के आधार पर इसने हिमालय को चार भागों में विभाजित कर दिया, ठीक ना। देखिएगा, पहले मैं एक डायग्राम बना दूं, फिर मैं फ्लो चार्ट बनाऊं।
ठीक ना। देखिएगा यहाँ पर मान लीजिएगा यहाँ पर ये ट्रांस हिमालय है, यहाँ पर ये बृहद हिमालय है, यहाँ पर ऐसा लघु हिमालय है और यहाँ पर पाकिस्तान से लेकर असम राज्य तक ये असम हिमालय है, ठीक ना। सॉरी, मैं आपका शिवालिक हिमालय है। एक नदी है सिंधु नदी, सिंधु नदी इस, इस प्रकार प्रवाहित होती है। कौन सी नदी है? तो इस नदी का नाम है सिंधु। इस नदी का नाम क्या है? सिंधु। यहाँ पर एक नदी ऐसी प्रवाहित होती है, इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है सतलज। तो एक सिंधु एक सतलज, तो सिंधु और सतलज नदी के बीच वाला क्षेत्र, तो सिंधु और सतलज नदी के जो बीच का क्षेत्र है इसको कश्मीर या पंजाब हिमालय के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? कश्मीर या पंजाब हिमालय के नाम से इसको हम जानते हैं, ठीक ना। तो हम पेज में लिख लेते हैं, दो नदी हैं, एक का नाम है सिंधु और एक का नाम है सतलज। दो नदी है, एक का नाम सिंधु नदी है और एक नदी का नाम है सतलज नदी। तो सिंधु और सतलज नदी के जो बीच का क्षेत्र है इसको एक नाम से जानते हैं हम, सिंधु और सतलज नदी के बीच के क्षेत्र को कश्मीर या पंजाब हिमालय। कश्मीर या इसी को एक नाम दे दिया जाता है पंजाब हिमालय। कौन सा हिमालय? कश्मीर या पंजाब हिमालय, ठीक ना। आगे देखिएगा, उसके बाद ये नेपाल का क्षेत्र है और यहां से एक महत्वपूर्ण नदी निकलती है सतलज, इस नदी का नाम है काली। तो सतलज और काली नदी के बीच का क्षेत्र, यानी इस वाले बीच के क्षेत्र की बात हो रही है, ठीक ना। तो एक नदी है सतलज और एक नदी है काली। तो सतलज और काली नदी के जो बीच का क्षेत्र है इसको हम कुमायूं हिमालय के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? इसको एक नाम दे दिया जाता है और नाम दे दिया जाता है कुमायूं हिमालय, ठीक है ना। उसके बाद अगला देखिएगा, ये देखिएगा, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। यदि आप खंड शिक्षा अधिकारी में न केवल प्रारंभिक परीक्षा में पास होना चाहते हैं बल्कि प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ मुख्य परीक्षा में पास होकर एक अच्छी रैंक लाकर अपना समाज में एक रुतबा कायम करना चाहते हैं, अधिकारी की पोस्ट लेना चाहते हैं, तो फोन उठाइएगा, व्हाट्सएप नंबर, इसको नंबर को सेव कीजिएगा। नंबर आपकी स्क्रीन के सामने लिखा है eight one one two three seven eight five double seven. दोबारा रिपीट कर रहा हूं, eight one one two three seven eight five double seven. बस आपको व्हाट्सएप के माध्यम से BEO Entry लिखकर सेंड कर देना है। एडमिशन की प्रक्रिया आपको समझा दीजिए जाएगी। बहुत न्यून शुल्क में आपको उत्तर भारत बल्कि पूरे भारत देश की सबसे अच्छी टीम से पढ़ाई कराई जाएगी, ठीक ना, और निश्चित रूप से आपको सफलता दिलाई जाएगी। बहुत मेहनत की जाती है हमारे यहाँ, जितने भी बैच हैं, आप लोग जो हमसे पढ़े हुए हैं, हमारे पेड बैचों में पढ़े हुए हैं, वो बताएं जो लोग भी देख रहे हैं उनको कि किस प्रकार हम लोगों ने मेहनत की और किस प्रकार टीईटी में जितने भी बच्चों ने लिया था लगभग 80% बच्चे हमारे यहाँ से पास हो गए, ये गारंटी रही, ठीक ना। तो आपके पास भी एक मौका है, उठाइए फोन, लगाइएगा ये नंबर, WhatsApp के माध्यम से मैसेज कीजिएगा और सफलता की राह पर हमारे साथ निकल पड़िएगा। आइएगा अगला देखते हैं हम, इस काली हो गई, इसके बाद यहां से एक नदी निकलती है सिक्किम के गेमू, जेमू ग्लेशियर से, इस नदी का नाम है तिस्ता। कौन सी नदी यहां पर? तो यहां पर एक नदी है तिस्ता। तो काली और तिस्ता नदी के बीच का क्षेत्र है, तो एक नदी है काली और एक नदी है तिस्ता। तो तिस्ता और काली नदी, तिस्ता और काली नदी के जो बीच का क्षेत्र है, इस बीच वाले क्षेत्र को एक नाम दे दिया जाता है, और नाम दे दिया जाता है क्या? तो इसको बीच वाले क्षेत्र को एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया नेपाल हिमालय। क्या नाम दे दिया गया? इसको एक नाम दे दिया गया, नाम दे दिया गया नेपाल हिमालय, ठीक ना। तो नेपाल हिमालय हो गया ये वाला आपका, ये वाला रीजन, ठीक ना। उसके बाद यहीं से एक नदी निकलती है दिहांग यानी ब्रह्मपुत्र, और ऐसे होते हुए पाकिस्तान, सॉरी बांग्लादेश में चली जाती है। नदी का नाम है दिहांग नदी। इस नदी का नाम क्या है? तो इस नदी का नाम है दिहांग नदी। तो ये दिहांग नदी है और ये तिस्ता नदी है। तो तिस्ता और दिहांग नदी के जो बीच वाला क्षेत्र है, तिस्ता और दिहांग नदी के जो बीच वाला क्षेत्र है, इस बीच वाले क्षेत्र को एक नाम दे दिया जाता है तिस्ता और दिहांग नदी के। तिस्ता और तिस्ता के साथ साथ एक नदी कौन सी है? दिहांग। तो तिस्ता और दिहांग नदी के बीच के क्षेत्र को एक नाम दे दिया जाता है और इसको नाम दे दिया जाता है असम हिमालय। क्या नाम दे दिया जाता है? असम हिमालय। तो नदियों के आधार पर यह हिमालय का विभाजन है। आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि नदियों के आधार पर हिमालय का विभाजन किस वैज्ञानिक ने किया, तो याद रखना है sir Sidney Burrard. Sir Sidney Burrard, ठीक ना। ये भूगर्भ शास्त्री थे, इन्होंने ही हिमालय का नदियों के आधार पर विभाजन किया, ठीक ना। अब आइएगा, हम गए कश्मीर या पंजाब हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो पंजाब की या कश्मीर की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट केटू। तो माउंट केटू यहाँ की क्या हो जाएगी? सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी। हम कहें अगर कुमायूं हिमालय, कुमायूं उत्तराखंड में है और उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी, तो हम पढ़ाए आपको उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी नंदा देवी। तो कुमायूं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी हो जाएगी। इसी कुमायूं हिमालय से दो महत्वपूर्ण नदियां निकलती हैं, एक नदी का नाम है गंगा और यहीं से दूसरी महत्वपूर्ण नदी निकलती है कौन सी? यमुना। और इसी से एक और महत्वपूर्ण नदी निकलती है रामगंगा। तो रामगंगा, गंगा, यमुना नदियों का ये उद्गम स्रोत हो जाता है कौन सा हिमालय? कुमायूं हिमालय। उसके बाद अगर बात करते हैं हम नेपाल हिमालय की, बात करते हैं नेपाल हिमालय की, तो नेपाल हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी हो जाएगी? तो नेपाल हिमालय की सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी माउंट एवरेस्ट। नेपाल हिमालय की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट। और यहीं से सिक्किम से एक महत्वपूर्ण नदी निकलती है, नदी का नाम क्या है? नदी का नाम हो जाएगा तिस्ता, ठीक है ना। तो ये यहाँ की महत्वपूर्ण चोटियां हैं, ठीक है। तो ये इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, चलेगा। एक आज का बड़ा महत्वपूर्ण लेक्चर था हिमालय। अब यहाँ पर आते आते हमारा ओवरऑल हिमालय समाप्त होता है यहाँ पर, ठीक ना। यहाँ पर आते आते हमारा पूरा हिमालय समाप्त हो जाता है। कल मिलते हैं तो पूर्वोत्तर की पहाड़ियां और उत्तर भारत के विशाल मैदान को समझते हैं। कल मिलते हैं तो पूर्वोत्तर भारत की महत्वपूर्ण पहाड़ियां जहां से बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं और उत्तर भारत के विशाल मैदान को समझते हैं, ठीक ना। तो कल मिलते हैं। एक बार पुनः बता देते हैं, हमारे यहाँ ऑनलाइन एडमिशन प्रारंभ है और अगर आप खंड शिक्षा अधिकारी में एक अपनी रैंक लेना चाहते हैं, एक अच्छी सी पोस्ट लेना चाहते हैं, तो यह नंबर है 8112378577। इस नंबर पर आपको WhatsApp के माध्यम से BEO Entry लिखकर सेंड कर देना है। एडमिशन की पूरी प्रक्रिया आपको समझा दी जाएगी। target with alok online institute सदैव बच्चों के हित में था, सदैव है और सदैव ही रहेगा। इतनी आपके साथ मेहनत की जाती है यहाँ पर जितना शायद आप सोचेंगे नहीं, ठीक है ना। फुल वसूल रहेगा ये आपका, मतलब जैसे बोलते हैं ना मूवी, पैसा वसूल मूवी थी, वैसे ही पैसा वसूल ये आपका बैच रहेगा। ना केवल एक अच्छी रैंक आएगी बल्कि समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी, ठीक ना। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज विदा लेते हैं। जय हिंद।